Hello friends, welcome back to my channel. मेरा नाम है सलीम और आप देख रहे हैं Tech Ansari. तो दोस्तों, जैसा कि आप टाइटल देखकर समझ गए होंगे कि आज का जो वीडियो है वो induction versus infrared cooktop होने वाला है। दोस्तों, कभी-कभी हमें समझ नहीं आता कि हम कौन सा Cooktop लें, इंफ्रारेड लें या इंडक्शन लें। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे छोटी सी अपील कि अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। बेल आइकन को दबाने से ये होगा कि मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि इंफ्रारेड कुकिंग टॉप वर्क कैसे करता है। तो इसमें एक हीटिंग एलिमेंट लगा होता है जो कि करंट फ्लो होते ही गर्म हो जाता है और हीट प्रोड्यूस करता है, जिससे कि इस पर रखा हुआ बर्तन गर्म होने लगता है। एक्चुअली ये एक हीटर की तरह ही होता है जो पहले चला करता था, लेकिन इसमें जलने और करंट लगने का खतरा ज़्यादा रहता है, तो उसी को मॉडिफाई करके इस स्वरूप में बना दिया गया है, जिससे कि इसमें करंट लगने का खतरा कम हो जाता है। अब बात करते हैं Induction cooktop की। तो इसमें जैसे ही करंट फ्लो होता है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होती है जो हीट में कन्वर्ट होता है और इंडक्शन पर रखा हुआ बर्तन गर्म होने लगता है, जिससे कि उसमें हम खाना पका सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि बर्तन इस्तेमाल करने की। तो इंफ्रारेड पर किसी भी प्रकार का बर्तन जैसे एल्युमिनियम, तांबा, स्टील, स्टिकिंग और नॉन स्टिकिंग किसी भी तरह का बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं, जबकि Induction cooktop पर आयरन या इंडक्शन बेस्ड बर्तन ही इस्तेमाल कर सकते हैं। हीटिंग क्वालिटी की बात करें तो जो हमारा infrared cooktop होता है उसे जैसे ही स्विच ऑन करते हैं वो गर्म हो जाता है, चाहे उस पर बर्तन रखें या ना रखें, और उसकी जो फ्लेम होती है वह पूरा बराबर होता है। जबकि इंडक्शन में स्विच ऑन करने के बाद जब तक बर्तन नहीं रखते हैं तब तक वह हीट नहीं होता है, और जैसे ही बर्तन रखते हैं हीट होना शुरू हो जाता है। और इसकी जो फ्लेम होती है वो बराबर न होके बीच सेंटर में ज़्यादा होती है। अब आते हैं मेन पॉइंट पर, बात करते हैं बिजली खर्च की। तो इंफ्रारेड में बिजली खर्च इंडक्शन के मुकाबले ज़्यादा होती है, क्योंकि यह स्विच ऑन करते ही जलने लगती है, चाहे बर्तन रखे या ना रखे।
दोस्तों अब इनके सिमिलरिटी की बात करते हैं। तो प्राइस की बात करें तो दोनों लगभग बराबर प्राइस के होते हैं। साइज एंड शेप में भी दोनों सेम होते हैं और दोनों बड़ी ही आसानी से एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकते हैं, यानी कि पोर्टेबल होते हैं। तो अंत में अब कंक्लूज़न की बात करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास गैस सिलेंडर है और आप कोई Cooktop लेना चाहते हैं तो आप इंफ्रारेड प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें फ्राई होने वाली जितनी भी चीज़ें हैं बड़ी आसानी से बन जाती हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको सारी डिटेल समझ में आ गए होंगे। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आप इंतज़ार कीजिए। दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।